दोस्तों, किसी ने बिल्कुल सही कहा है, झूठ बेवजह दलील देता है और सत्य हमेशा खुद का वकील होता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका नेक इन इंडिया पर। मैं हूं geeta rana। एक बार तीन बहुत ही अच्छे दोस्त थे। तीनों का नेक्स्ट डे पेपर था तो वो रात को पार्टी करने लगे और उन तीनों ने प्लान बनाया कि कल कॉलेज जाकर हम डीन से कहेंगे कि हमें कल रात एक घायल लेडी रास्ते में मिली और उसको हमने हॉस्पिटल पहुंचाया और उसको हॉस्पिटल पहुंचाने के चक्कर में रात में हम लेट घर आए और इसीलिए हम पढ़ाई नहीं कर पाए। तो नेक्स्ट डे अपने प्लान के मुताबिक तीनों ही डीन के पास पहुंचे और तीनों ने वही बात डीन के सामने रखी कि कल रात हमें इस इस तरीके की एक महिला मिली जो कि घायल थी और हम उसे हॉस्पिटल पहुंचाने के चक्कर में पढ़ाई नहीं कर पाए। तो डीन ने उनकी बात बड़े ध्यान से सुनी और कुछ सोचकर फिर बोले कि शाबाश बच्चों, तुम लोगों ने बहुत ही अच्छा काम किया और कोई बात नहीं, तुम लोग तीन दिन के बाद अपना पेपर दे देना। तीनों अपने प्लान को सक्सेसफुल पाकर मन में हंस रहे थे और तीनों ही बड़े ही खुश हुए कि चलो हमारा प्लान सक्सेसफुल हो गया। और उस दिन भी उन लोगों ने घर जाकर रात को फिर से पार्टी करी, लेकिन अगले तीन दिन उन लोगों ने खूब जमकर पढ़ाई करी। तीनों ने बहुत अच्छी अपनी प्रिपरेशन कर ली थी, इसीलिए तीसरे दिन जब वो कॉलेज पहुंचे तो डीन उन्हें जैसे ही मिले, डीन ने कहा कि आप तीनों को अलग-अलग रूम में बैठना होगा। तीनों ने अच्छी खासी प्रिपरेशन की थी, इसीलिए तीनों मान गए और तीनों ही मन में खुश हो रहे थे कि हम लोग पास हो ही जाएंगे। जैसे ही तीनों अपने अपने रूम में पहुंचे, उन्हें क्वेश्चन पेपर दिया गया तो तीनों के होश उड़ गए। तीनों के क्वेश्चन पेपर में सिर्फ दो ही क्वेश्चन थे। पहला, आपका नाम क्या है, और दूसरा कि आपने उस घायल लेडी को कौन से हॉस्पिटल में पहुंचाया। तो दोस्तों, इस छोटी सी कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि झूठ के कभी भी पैर नहीं होते। हमें हमेशा ही सत्य का साथ देना चाहिए और सच ही बोलना चाहिए, क्योंकि सच बोलना हमेशा ही फायदेमंद होता है। धन्यवाद दोस्तों, I hope आज की हमारी ये स्टोरी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।